न्यूस बॉर्ड इंडिया देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ का जोन लरायन शिवात करेंगे खबरों की हर दोई की टड़ियावा और पिहानी पुलिस की सेफ्ट टीम ने तीन अंतर जन्पदिय शातिर चोरों को गिरवतार किया है ये अंतर जन्पदिये शातिर चोर किसानों की उपयोगी उपकरण चोरी कर ले जाते थे पर सफल अनावरन करते वे तीन अंतर जनपदिये शातिर चोरों के ग्यांग का परदा फाश किया गया है। इसमें तीन अभिवत गिरफतार किये गए हैं। बताया जा रहा है कि तबी रिसालत भी वहाँ पहुच गया। दोनों पक्षों के लोग एक बार फिर आपसन भिड़ गये। दोनों पक्षों में काफी देतक मारपिट होती रही। कानपूर शकेरी थाने शेतर में बीटी दिनों किसान बाबू सिंग यादर की खुदकुशी के मामले में मुलाकात करने आया मुलतक किसान की बीटी ने बताया कि मुलतक किसान बाबू सिंग यादर को खुदकुशी के लिए असी दिन हो गये है। और कानपूर पुलिस अभीता का आरोपी आश्यु दिवाकर रंजन की गिरफतारी नहीं कर पाई है जिससे परिवार में दह्शत का मफल है। पुलिस अभीता का आरोपी द्वारा किसान बाबू सिंग यादर की जमीन को वापस नहीं करा पाई है। पुलिस अभीता की बेटियों ने पुलिस अभीता करने का आरोप लगा देवे। कासगंच में सिक्षक संट्रों ने अपनी मागो को लेकर धन प्रदरशन किया। सभी सिक्षक संग्ठनों ने उनलाइन उपस्तिती के विरोध में धर्ना प्रदर्शन किया सिक्षा विभाग ने समय पर सिक्षकों की विद्याले में उपस्तिती ना होने पर वेतन काटने के आदिश्तिये हैं विभाग के द्वारा दिये गए आदेश और सिक्षा संग्ठनों ने सिक्षा विभाग द्वारा दिये गए आदेशे को वापस लेने के लिए धनर प्रदर्शुन किया सैक्रो सिक्षक सिक्षकाओं ने मुख्य मंत्री के नाम संबोधित ग्यापन बСय को सोपा है गजड़ुद्वारा बी रसी केंद्र पर सिक्षक सिक्षकाउं नारिबाजी कर धनर प्रदर्शन किया जहांसे में GST विभाग की टीम ने छापे मार कारवाई की है जिसे वेपारियों में हड़कम बच गया इन दुकान के गोदाम में जाकर सालिक दस्तावेजों की चानवीन की है वही जित्ती कमिशनर पुतिन नियोतनीद ने बताया कि एक फार्म द्वारा इस वर्ष कोई भी रिटर्न जमा नहीं किया गया है जिसे उसकी दुकान और गोदाम में रखे सामानों की जाच की गई जा अधार पर कारवाई की जाएगी जहांसी में ऐसे कई में वेपारी हैं जो जुएस्टी के नियमों का पाला नहीं कर रहे उनके खिलाब भी विभाग द्वारा आने वाले समय में कारवाई आवल में लाई जा सकती है एक फर्म है जो पान मसाला और सिग्रेट की खरीद विक के साथ में चार सीटियों और पुलिस फोर्स वगरा सब लगा हुआ है जहांसी के बर्वा सागर्थाना अंतरगत आने वाला पीपा पुल जो की परिक्षा चौकी में भी आता है दे रात लगबग बारे वज़े एक अठारा साल का यूवाग नदी में जागिरा जिसकी निवासी नामक 18 वर्षय यूवक अपनी बहन को चोड़का रात के समय घर लाट रहा था कि तभी पुल पार करते समय यूवक के पीछे से आ रही है एक चार पाईया वहाँ ने यूवक को पीछे से टकर मार दी जिसकी यूवक नदी में जागिरा परिजनों ने इसकी आतार नहीं चल पाया वही परिजनों कारोपे की यूवक के पीछे रात में जब वो अपने बहन को चोड़कर आ रहा था उसके पीछे एक फोर विलर सुनील यादनामक विक्ती चला रहा था जैसे ही मौका पाकर फोर्गलर गाडी में यूवक के साथ कोई अन्होनी घटना कर दी या फिर यूवक को अगवा कर लिया फिलहाल पुलिस मामले की जवाच परताल कर रही है वो फोर्गलर गाडी की दूसरे गाओं में बरामत कर लिया गया है प्रयागराश के हन्डिया कुतवारी श्रित्र कंद्रगत आने वाले रावतपुर गाओं का इपूरा मामला जहां ट्रैक्टर के चपीट में आने से बाइक सवारे की यूवक की मौत हो गई जबकि उसका साथी गंभी रूट से खायल हो गया यूवक की मौत से आक्रोशित ट्रैक्टर में आग लगा दी सोश्रा मिलने पर मौके पर फार बिगेट और पुलिस पहुंचे मिली जौनकारी के मताबिक रावतपुर गाओं डिवासी पवन कुमार गौतम जो की अपने साथी सतेश कुमार गौतम के साथ घर से अपनी बाइक लेकर लाक्षा ग्रह जा रही है उसकी दर्दनाक मौत हो गई वही साथी सतेश कुमार गौतम गंभी रूप से घाल हो गया है घर्टना के बाद साली को में आक्रोश है आक्रोशित ग्रामनों के द्वारा ट्रैक्टर में आग लगा दी घर्टना की सोचना मिलने पर डार 112 पुलिस फार्वगेट किसानों में हाकार मचा हुआ है मौरानी पुर उस्तेट नवीन गल्ला मली से से पी सी एफ केंदर पर लगातार आज नौवे दिन हाजारों किसानों के भिर उमड गई किसान जो खाद लेने आये थे वो अपने घरों को वापस नहीं गए राद पर मौरानी पुर में जमे रहे सुबह रात में ही पी सी एफ के अंदर लाइन लगा कर बैठी रहे लगातार दिन भर श्राम तक किसान बैठी रहे खाद नहीं आया यूपी किसान कॉंगर्स के प्रदेश अदेश चिमनाराइन सिंग पूरे दिन PCF केंदर पर नज़र बनाये रहे थे जिमेदार अधिकारियों सिपोन पर खाद मंगवा कर किसानों में वतरन करने के लिए जोर दे रहे थे लेकिन खाद श्राम को आठ बजे PCF केंदर पर आई जिसमें 400 बोरी डियेपी की थी तीन सो गोरी यूरिया खाते लेकिन किसान अभी भी PCF केंदर पर दरजनों की संख्या में जम्य हुए है और साथी साथ उनका कहना है कि बारिश हुए है जिसके वज़ों से खार और महंगा हो गया है लेकिन किसान लगतार इस किल्ल से जूझ रहे हैं जिस पर अधिकारियों का पूरी ध्यान नहीं है देखिए डियेपी खात और यूरिया खात को लेकर पूरे जनपत जहासी में हाहाकार मचा हुआ है यहां किसान रात के ही PCF केंदरों और सोसाइटियों में कतार लगा लेते हैं और हज्जारों की संख्या में किसान अपनी बारी का इंतिजार करते हैं लेकिन इंतिजार ये खत्म नहीं होता है और PCF केंदरों और सोसाइटियों में खाद ही नहीं आती है जब खाद नहीं आएगी तो क्या किसानों को मिलेगी और क्या किसान अपनी खेती की बुगाई कर पाएगी आज जनपच जहांसी का ये PCF केंदर मौरानीपूर है यहां आज लगातार नौवा दिन है और हमारे पीछे आप देख लीजिए हज्जारों किसानों और महिला किसानों की यहां भीड है और अभी तक PCF केंदर में खाद का कोई भीट रख रही आया परकवाद में भालते किसान यूनियन भानू के रास्टी अधियश भानुपताप सिंग ने मोदी के लिए विवादित बयान दिया है उन्होंने पीम मोदी को राक्षिश बताकर खुद को अर्जुन की भूमिका में बताया श्वायर के मौला से नपति स्थित एक प्रसिस्ठान पर पहुंचे रास्टी अधियश भानुपताप सिंग ने प्रदेश का राले का शुभारम किया उन्होंने कहा कि पूर में जीतने भी पीम होए उन्होंने जब चाहा तो उनकी मुलाकात हुए लेकिन ये लोगतंत के पीम मोदी है जो एक मिनट का समय किसान हिट में मिलने का नहीं दे रहे उन्होंने भी वादित बयान देते वे कहा कि अब मिलना नहीं है पीम मोदी राक्ष्यसी प्रवर्ती में आ गए है रास्टी अधियक्ष ने कहा कि अब मिलना नहीं अब चिनावी माभारत में वरजुन की भूमिका मनिंगाएंगे तब माभारत में जाती थी लेकिन अब सानों को कुछ नहीं दिया यूँअ प्रदेश अदेश प्रवन समाधी जिलादेश नरेन सोममंसी तमाम लोग यहां पर मौजूर रहें कासगंज में दो बाइकों में आमने सामनी की जोरदा ठकर हो गई हाथे में बाइक सवार तीन लोग अभी रुप से घाल होगे ग्रामिलों रहागीरों ने घायलों को गंज दुवारा C.S.C. में भरती कराया C.S.C. पर डॉक्टर्स ने घायलों को प्राक्त्मिक इलाज दिया डॉक्टर ने दो गायलों की हालक गंभीर देख अस्पताल रेफर कर दिया कोतवाली गंज दुवारा शित्र के राम छिनौती पुलिया के समीप यहाद्सा हुआ सोन बद्र का ये पूरा मामला है रॉबर्स गंज थाना अंतरगत ग्राम नागा नगर हरईया का जोहां बीते दिनों घर के रास्ते को अवैत कबजा करते वे सक्रा किये जाने पर विरोध करना एक 80 साल के बुज़ूर के साथ घर की मैलाओं को महंगा पड़ गया आरोप है कि 4-5 दवंगों ने बुज़ूर को जम कर पीटा बीच बचाप करने आये मैलाओं को भी दवंगों ने नहीं बक्षा आठ महिने की गर्वती पिड़ता ने बताया कि उसके द्वारा शोर मचाने पर दवंगों ने उसको लाथ घूसों से मारा बता दें कि चोट के बावजूद भी थाने पर जाने के लिए और्टम वेटकर जिलास्पताल भीच दिया गया लेकिन आरोपियों पर कोई कारवे नहीं केगी पिड़तमाईलाओं का कहना है कि जिस वक्त दवंग मार रहते हैं उस वक्त उनके घर में कोई भी मर्द मौजूद नहीं थे हर दोई जिले किसान दीरा शेतर में और द्योगिक शेतर में भारते किसान यूनियन अवेद गुठ के कारेकरताओं ने मिलावटी दूद का कारोबार पकड़ा कि अविशेक डेरी में मिलावटी दूद का कारूबार चल रहा है किसान यूनिन के डेरी में पहुशने के बार डेरी के कर्मी फरार हो गए सुशना पाकर मौके पर कताई मिल चौकी परभारी के साथ खादिस रक्षे वभा की टीम भी पहुची बताये जोरे कि इंडेरी में च्छापे मार कर कारवा की गई परिस्वर में पांच ड्रम में से एक हजार लिटर सोर भी टोल दो ड्रम में चार सो लिटर दूद बनाते हुए पकड़ा गया है प्रियाग्राजले के सराइना थानश्य ततरगर दलापुर बताये जारा है कि दलापुर मुहासा गाउं के निवासी रामचन बिन की बेटी रीना की शादी उत्राव के जलालपुर गाउं निवासी शुकमात बिन के बेटे राधर अमन सिंग के साथ नहीं हुई थी दैज में देने के लिए मोटो साइकल के साथ अभी सबान घर पर आ गया था लेकिन घर के पास सिकेत में लड़की की हत्या ग्याद बिनमाश्य दुवारा करके मौत के घाट इतार दिया गया विश्वेट दिवस उतरपदेश राजेट्स नियंतर सोसाइटी उतरपदेश लटनों के नुदेशों के नुपालन में समुदाय को नतित्व करने दे विशेपर जागुपता गोश्टी और हस्ताक्षर अभ्यान का आज़न टीबी सेनेटोरियम के सभाधार में किया गया पर जिला जज भुपिन पताप सिंग और सारंपुर नगर के महापा और डॉक्टर अजर सिंग का सरप्रथम मुखे चिकिसा अधिकारी डॉक्टर संजीव मांगलिक और जिला अधियक्ष रोगे अधिकारी सरवेश कुमार सिंग द्वारा पुश्प भेट कर स्वागत किय जिसके बाद सभी अतितियों ने रड डुबन पर कैंटल जुलाई और बड़ी पोस्टर पर एड्स जागुपता के लिए साल के थीम के नीचे अस्ताक्षर के इसके बाद सरव पतम जिला शेयर रोगी अधिकारी द्वारा एड्स के लक्षर और बचाव के उपाए बताए गए और इसके साथ फिलाल कबरों में इतना ही आप बनी रही है न्यूस बालिटिया के साथ